Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा सेतिया। आज हम जो चैप्टर करने जा रहे हैं class 11 का accounting equation, chapter number है ये हमारा 5 t.s.grewal की बुक से। हम एग्जाम्पल नंबर जो 1 करेंगे, हम जो करेंगे स्टेप बाय स्टेप करेंगे और आपको इजी ट्रिक्स में समझाई जाएंगी कि आपका जो आंसर है वो एकदम लेफ्ट और राइट, इसमें हमारा लेफ्ट और राइट दोनों इक्वल आनी चाहिए, तो आपका आंसर एक ही बारी में करेक्ट आए। मैं क्वेश्चन रीड करने जा रही हूँ, आप स्क्रीन पर देखिए। Show accounting equation on the basis of the following transactions. Number 1 आपको दी हुई है, Gurman started business with cash 1 lakh. Number 2, purchase goods in cash 50,000. Number 3, purchase furniture from Messrs Smart Furnitures rupees 20,000. Sold goods costing rupees 25,000 for rupees 35,000 against cash. Messrs Smart Furniture was paid in cash. हमारा जो सबसे पहले हमें क्या बनाना है, accounting equation बनानी है। Accounting equation में हम जब भी जो भी आपको ट्रांजेक्शन दी होगी उस ट्रांजेक्शन का इफेक्ट आपका, देखो हमारा क्या रूल होता है, assets is equal to liability plus capital. ये आपकी एसेट साइड होती है और ये लाइबिलिटी प्लस क्या, दोनों साइड्स का जो टोटल है एवरी इक्वेशन में आपका इक्वल आना चाहिए। तो हमें क्या करना है, accounting equation का सबसे जो बेसिक रूल होता है, आपको इजी वे में क्या याद रखना है कि अगर बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको देखना है, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपके बिजनेस में कुछ आ रहा है तो उसको प्लस करना है, अगर बिजनेस में से कोई चीज़ जा रही है तो उसको आपको माइनस करना है। बस सिंपल सी चीज़ है। अब पहली जो इक्वेशन मैं रीड कर रही हूँ उसमें क्या बोला है, Gurman started business with cash rupees 1 lakh. जब भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं हम तो हमारे बिजनेस में जो मनी इन्वेस्ट की जाती है उसको आप क्या बोलते हो, कैपिटल बोलते हो। कैपिटल लगाई जाती है, किस वे में लगाई है उसने, कैश। कैश हमारी क्या होता है, एसेट होता है। हर ट्रांजैक्शन का इफेक्ट दो जगह कंपलसरी है, रहेगा ही रहेगा। तो पहला क्या हो जाएगा, हमारे बिजनेस में क्या आएगा, कैश आएगा। तो हमारा एसेट्स के नीचे कैश का एक कॉलम बन जाएगा। कैश के नीचे आप क्या करोगे, 1 लाख रुपीस प्लस कर दोगे, क्योंकि बिजनेस में क्या हुआ, 1 लाख रुपीस आ गया। अब क्या आया वो, money invest by the owner, that's called capital. तो आप इसमें कैपिटल के नीचे भी क्या कर दोगे, 1 लाख रुपीस प्लस कर दोगे। फर्स्ट इक्वेशन में आपको टोटल करने की नीड नहीं है क्योंकि हमारा आंसर एज इट इज, देखो लेफ्ट में 1 लाख है, राइट में भी 1 लाख है। नेक्स्ट इक्वेशन रीड करने जा रही हूँ। नेक्स्ट हमारी इक्वेशन है, उसमें क्या बोल रहा है, purchase goods in cash 50,000। देखो जब हम गुड्स अपने बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, हम गुड्स परचेज कर रहे हैं तो हमारे बिजनेस के अंदर क्या आएगा, गुड्स आएगा, और कैश में खरीदी है तो कैश जाएगा। अब जब गुड्स आती है तो गुड्स क्या होती है, हमारी एसेट होती है। तो फिर से हमारा यहाँ पर कॉलम बन जाएगा स्टॉक के नाम से। स्टॉक भी लिख सकते हो, गुड्स भी लिख सकते हो, इन्वेंट्री भी लिख सकते हो। अब स्टॉक क्या हुआ, 50,000 का आ गया, तो इसमें हम क्या कर देंगे, 50,000 प्लस कर देंगे। अब मैंने क्या बोला कि लेफ्ट में या राइट में दो जगह मिनिमम कंपलसरी है ही है, मिनिमम दो तो होती ही होती हैं। फिफ्टी थाउजेंड का स्टॉक आ गया, अब उसके एक्सचेंज में आप क्या दोगे, कैश में लिया है, यहाँ पर बोला था कि कैश में लिया, तो कैश आप पे करोगे तो कैश क्या हो जाएगा, चला जाएगा। तो कैश में से क्या हो जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड माइनस हो जाएगा। Accounts में ब्रैकेट लग यूज़ की जाती है माइनस के लिए, आप या तो माइनस का साइन लगाओ या फिर ब्रैकेट यूज़ करो। मैंने दोनों लगा दिए, बट आपको क्या करना है, ब्रैकेट यूज़ करना है, ठीक है। अब हमने ये वाली इक्वेशन कर लिया, हमारी दो इक्वेशन हो गई हैं। अब दो को आप क्या करोगे, टोटल करोगे, ताकि हमें चेक करते पता लग जाए कि लेफ्ट और राइट इक्वल आ रहा है। उसको आप क्या बोलोगे, न्यू इक्वेशन। हम यहाँ पर क्या बोलेंगे इसको, यहाँ पर आप क्या लिखोगे, न्यू इक्वेशन। यहाँ पर टोटल करो, यहाँ पर देखो वन लाख में से फिफ्टी गया, कितना आएगा, फिफ्टी थाउजेंड। और यहाँ पर स्टॉक का कॉलम में क्या रहा, फिफ्टी थाउजेंड। इधर लाइबिलिटी अभी जीरो ही चल रही है, यहाँ पर जीरो, और कैपिटल कितनी है हमारी, वन लाख। देखो यहाँ पर भी वन लाख और ये फिफ्टी फिफ्टी वन लाख, दोनों साइड्स का टोटल हमारा इक्वल आया। ये हमारी न्यू इक्वेशन। नेक्स्ट इक्वेशन में क्या बोला है उसने, purchase furniture from Messrs Smart Furniture rupees twenty thousand. अब इस इक्वेशन में आपको समझने वाली बात है, सेकंड नंबर वाली इक्वेशन और थर्ड नंबर वाली इक्वेशन में क्या डिफरेंस है। वहाँ पर आपने गुड्स परचेज करी थी तो गुड्स आपकी एसेट हो गई। अब हमने फर्नीचर परचेज करा है, फर्नीचर आएगा, बट आपको इस इक्वेशन में ये नहीं बोला कि फर्नीचर परचेज इन कैश, आपको नाम दिया गया। जब नाम दिया होता है ना और कैश वर्ड नहीं दिया है तो इसका मतलब क्या होता है कि आपने बिजनेस में जो गुड्स आई हैं वो किस में आई है, क्रेडिट में आई है। क्रेडिट मीन्स उधार में आई है। जब आप उधार में खरीदते हो तो वो क्या हो जाती है, हमारी लाइबिलिटी हो जाती है। क्या हो जाती है, लाइबिलिटी हो जाती है। अब सबसे पहले बिजनेस में क्या आ रहा है हमारा, क्या आया, फर्नीचर आया। तो आप फर्नीचर का क्या करोगे, कॉलम बना लोगे। फर्नीचर का कॉलम बन गया क्योंकि फर्नीचर आ गया तो ये प्लस हो जाएगा। कितने का आया, ट्वेंटी थाउजेंड का। तो इसी की सीक्वेंस में करोगे ट्वेंटी थाउजेंड। अब कैश नहीं गया क्योंकि कैश का नाम ही नहीं आया इक्वेशन में। अब जब हम उधार में कुछ खरीदते हैं उसको आप क्या बोलते हो, क्रेडिटर्स बोलते हो, तो वो लाइबिलिटी हो जाती है। यहाँ पर किसका, लाइबिलिटी के नीचे कॉलम बन जाएगा क्रेडिटर्स। तो क्रेडिटर्स हमारे बढ़ गए, तो इसको हमें अभी कितना देना है, ट्वेंटी थाउजेंड। बाकी देखो जिस इक्वेशन में हमारे जिस जिस कॉलम में कोई भी यूज़ नहीं होता है उसमें हम क्या लगा देते हैं, उस टाइम ज़ीरो ज़ीरो यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पर भी कुछ नहीं था, उसमें ऊपर वाले में भी कुछ नहीं था, इस पर कुछ नहीं अभी इफेक्ट हुआ, ज़ीरो लग गया। इसमें भी अभी इस टाइम में कुछ यूज़ नहीं हुआ, ज़ीरो लग गया। अब हम फिर से इक्वेशन हो गई, फिर से हम न्यू इक्वेशन बनाएंगे। यहाँ पर ऐसे लिखेंगे न्यू इक्वेशन।
इनको टोटल कर देंगे। आप टोटल करेंगे अब इसको हम टोटल में देखते हैं। कैश तो एज it is रहा फिफ्टी थाउजेंड, स्टॉक भी एज it is रहा फिफ्टी थाउजेंड, स्टॉक कितना रहा ट्वेंटी थाउजेंड, लाइबिलिटी ट्वेंटी थाउजेंड और ये वन लाख। आप लेफ्ट राइट हर इक्वेशन में आप चेक करते जाओगे, लेफ्ट राइट आपका दोनों साइड्स का टोटल इक्वल आता रहेगा। आप हर इक्वेशन में चेक करते जाओगे। नेक्स्ट इक्वेशन में मैं रीड कर रही हूँ। अब नेक्स्ट एंट्री है देखो, sold goods costing twenty five thousand four rupees thirty five thousand in cash. जब भी accounting equation में आप गुड्स को सेल करते हो तो हमेशा देखो जब हम किसी चीज़ को सेल करेंगे तो क्या होगा, हमारे बिजनेस में से गुड्स जो है मतलब जिस चीज़ की हम सेल करेंगे वो चला जाएगा, तो मतलब स्टॉक में से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, कम हो जाएगा क्योंकि वो जा रहा है। अगर आप कैश में सेल कर रहे हो तो कैश क्या हो जाएगा, आ जाएगा। जब भी सेल करोगे तो टू एंट्रीज तो होती ही होती हैं हर इक्वेशन में, इसमें आपकी थ्री होंगी या फिर फोर एंट्री, फोर जगह आपका जो है प्लस माइनस होगा। कैसे, सबसे पहले नंबर पे आप क्या करोगे, स्टॉक जितने आपका कॉस्टिंग, क्या किसको माइनस करोगे, कॉस्टिंग। हमेशा जैसे आपको यहाँ लिखा है सोल्ड गुड्स कॉस्टिंग, सबसे पहले जितने रुपीस का स्टॉक जाएगा सेल कर रहे हो उसमें से आपको क्या करना है, माइनस करना है। कॉस्टिंग कितने की कॉस्टिंग है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की, number one. Number two, twenty five thousand की चीज़ आपने कितने में सेल करी है, थर्टी फाइव थाउजेंड में। नेक्स्ट आपको ये देखना है कि पहले आपने माइनस कर दिया सेल, तो सेकेंड आपको ये देखना है कि आप कितने वाली चीज़ कितने में सेल कर रहे हो, आपको प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है। अगर प्रॉफिट हो, लॉस हो, आपका इनकम हो रही हो या फिर एक्सपेंसेस हो, किसमें से एडजस्ट होगा, हमेशा कैपिटल में से। अगर प्रॉफिट होगा तो इसमें प्लस हो जाएगा, लॉस होगा तो इसमें से माइनस हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का जो स्टॉक है वो आप कितने में सेल कर रहे हो, थर्टी फाइव थाउजेंड में। तो ट्वेंटी फाइव वाली चीज़ आप कितने में सेल कर रहे हो, थर्टी फाइव में। तो क्या हुआ, आपका टेन थाउजेंड का आपको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि आप ज़्यादा में सेल कर रहे हो। तो प्रॉफिट और लॉस को हम किस में एडजस्ट करेंगे, कैपिटल वाले कॉलम में। तो अब प्रॉफिट होगा तो हम क्या करेंगे, टेन थाउजेंड प्लस कर देंगे। सेकेंड नंबर, थर्ड नंबर पे आपका क्या होगा कि आपको ये देखना है कि आप कैश में सेल कर रहे हो या फिर क्रेडिट में सेल कर रहे हो। अगर कैश में सेल कर रहे हो तो कैश में क्या हो जाएगा, आकर प्लस हो जाएगा। तो थर्टी फाइव थाउजेंड का आपके बिजनेस में क्या हो जाएगा, कैश आ जाएगा। अब फिर से इन सब का टोटल करेंगे, आपकी न्यू इक्वेशन बनकर निकल आएगी। अब हम टोटल करेंगे, fifty plus thirty five एट्टी फाइव, फिफ्टी में से ट्वेंटी फाइव किया, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का स्टॉक रह गया। इसमें कोई एंट्री नहीं हुई थी, ज़ीरो, तो ऊपर ये इसका टोटल कितना आ गया, ट्वेंटी थाउजेंड। इसमें भी कुछ इक्वेशन नहीं गई तो एज इट इज़ ट्वेंटी थाउजेंड। ये वन लैख टेन थाउजेंड की आज हमारी कैपिटल हो गई। आप अपने आप इस वाली फिर न्यू इक्वेशन का टोटल करके देखोगे, आपका फिर से लेफ्ट और राइट क्या आएगा, इक्वल आएगा। नेक्स्ट नंबर फाइव पे हम रीड करते हैं। इसमें ये बोल रहा है कि Messrs Smart Furniture paid in cash. Messrs Smart Furniture हमारा कौन था, जो हमने नंबर थ्री में हमने क्या किया था, फर्नीचर परचेज किया था ट्वेंटी थाउजेंड का उधार में, मतलब क्रेडिट में, वो हमारा क्रेडिटर जो बन गया था ट्वेंटी थाउजेंड। अब हमने इसको, क्रेडिटर्स कौन होते हैं, जिनसे हम गुड्स उधार में खरीदते हैं। अभी इनने इनकी पेमेंट देनी बाकी थी, अब आपने इनकी क्या कर दी, पेमेंट दे दी, पेड इन कैश। तो अब इसको क्या करेंगे, ये ट्वेंटी थाउजेंड हमने पे कर दिया तो ये क्या हो जाएगा, इसको पे कर देंगे, ख़त्म कर देंगे, और कैश क्या चला जाएगा, वापस चला जाएगा, माइनस कर देंगे क्योंकि हमारा कैश बिजनेस में से जा रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर माइनस कर देंगे, इनमें कोई भी डील नहीं है तो ज़ीरो लगाएंगे यहाँ पर। जिसमें जिस कॉलम में आप कुछ भी प्लस माइनस नहीं करते हो उस वाली ट्रांजैक्शन में आप ज़ीरो ज़ीरो लगाओगे। इसमें क्या हो रहा है, ये ट्वेंटी थाउजेंड का जो क्रेडिटर्स थे वो पे हो रहे हैं, यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो ज़ीरो। लास्ट में हमारी न्यू इक्वेशन बनकर निकल के आएगी, फिर से इसका टोटल करोगे, एट्टी फाइव में से ट्वेंटी फाइव गए सिक्सटी फाइव थाउजेंड, इसमें क्या बचा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, इसमें ट्वेंटी थाउजेंड, ये क्या हो गया ज़ीरो, और ये कैपिटल कितनी हो गई वन लैख टेन थाउजेंड। अब लास्ट में अब आप टोटल करके देखोगे, जब आप लास्ट में एसेट्स, जो एसेट साइड्स का जो टोटल होगा एक बार करके देखते हैं हम। देखो sixty five plus twenty five ninety, ninety plus twenty, इधर का टोटल भी कितना आएगा हमारा वन लैख टेन थाउजेंड, और इस साइड का भी टोटल कितना है वन लैख टेन थाउजेंड। जब लास्ट में भी आपका हर इक्वेशन में जब भी आप न्यू इक्वेशन बनाओगे दोनों साइड्स का टोटल इक्वल रहना चाहिए। अगर कहीं पर आपका इक्वल नहीं रहता है, बाय चांस थोड़ा सा डिफरेंस आता है, तो आप उस इक्वेशन को दोबारा से रीचेक करोगे कि कहाँ पर आपकी मिस्टेक हो रही है।